एक तरफ शिक्षा मंतरी कह रहे हैं कि हम दिल्ली मोडल पर काम करेंगे लेकिन सबसे पहली मीटिंग प्राइवेट इस्कूल एस्टोसियेशन के प्रिंस्पल के साथ क्यूं हो रही है क्यूं होगी सीमांचल में कहा जाता है कि टैग इस्कूल जोला में चलता है और सच्चा सबसे पहली मीटिंग प्राइवेट इस्कूल एस्टोसियेशन के प्रिंस्पल के साथ क्यूं हो रही है सबसे पहली मीटिंग सबसे पहले प्रेशवारता तो प्रेशवारता तो सिक्षकों के अपील था और जब प्रैवेट इस्पल एस्टोसियेशन चल रहा है नीजी विद्यालियों में बच्चे पर हैं नीजी विद्याले भी हमारी कमी को पुड़ा कर रहा है तो इसमें अधिकार करते हैं तो आप समझें आप जैसे लोग करेंगे तो समय है और मान लीजिए वह अगर हमको बुलाएंगे आप बुलाएंगे हम आपके पास लेंगे हमरा क्या काम है जो मूल बात है कि हमने गुरुजनों से कहा है कि भईया वर्क शंचालित जहां नहीं है वहां वर्क का संचालित करिया आप देखिए बच्चे किस तैदात में आते हैं एक मेहना करके तो देखिए आप तो इस सवाल को ले करके आप लोग मिले पास ना आईएगा जैसे जैसे गोदी मीडिया घुमाता है वैसी आप लोग भी घुमा रहे हैं आप तो अररिया के आप परभारी बन गए हैं अररिया की जिम्मेदारी है आपके उपर लेकिन आप शिक्षा मंतरी भी है तो अररिया में सैक्डो ऐसे स्कूल हैं जिसके पास भूमी है लेकिन भवन नहीं है तो वो ततकाल उसका इंतजाम टेंपरोरली किया गया है कि बगल क इसको टैग किया गया है सब आप लोग जानते हैं और उसे सिक्षक को भी उसी स्कूल में जाके परहना होता है भूमी है भवन नहीं है तो सरकार उस पर भूमी उस भूमी पर स्कूल बनाने के लिए परतिवद है लेकिन जब तक ना बनता है तब तक बगल के जो इसकूल में उसी के लिए तो अपील है ना कि वहाई शिक्षक अपना वर्क संचालित करें इस बात को हम बार बार कह रहे हैं तो फिर गोदी मिडिया तरह घुमा रहे हैं चलो चलिए लेकिन गोदी मिडिया नहीं है मंत्री जी यह जब उसी तरह से घुमा रहे है तो वही कहेंगे सवाल देखिए कि किस तरह सखी का मंतरी है तरह अपने बात रिखी तो और से माल त्हरे हैं